Hello students, neetbiologyinbrain channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम। और आज हम बात करेंगे celltheunitoflife के अपने लेक्चर नंबर 19 के बारे में। ये इस चैप्टर का आज का हमारा लास्ट लेक्चर है। इसके अंदर आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो होगा chromosomes. ये आज का हमारा लास्ट टॉपिक है। टॉपिक का नाम है chromosome. इसके अंदर हम तीन सब टॉपिक को डिस्कस करेंगे। हम सबसे पहले समझेंगे chromosome क्या होता है। सबसे पहले पढ़ेंगे हम chromosome होता क्या है। उसके बाद हम बात करेंगे centromere एंड kinetochore के बारे में कि centromere एंड kinetochore क्या होते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। और तीसरा सब टॉपिक जो हम यहाँ पर कवर करने जा रहे हैं वो है types of chromosome के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना लेक्चर chromosome से। आज का जो हमारा पहला टॉपिक है वो है chromosomes. जो chromosomes होते हैं ये क्या होते हैं? जो डीएनए की मोर कंडेंस फॉर्म होती है उसे हम chromosome बोलते हैं। डीएनए से क्या होता है, जो डीएनए होता है इसकी कंडेंस फॉर्म को वैसे तो बोलते हैं हम chromatin, इसकी कंडेंस फॉर्म को बोलते हैं हम chromatin. और जब ये मोर कंडेंस हो जाती है, जब ये क्या हो जाती है, मोर कंडेंस हो जाती है फॉर्म, तो इसे क्या बोलते हैं हम, क्रोमो, इसे बोलते हैं हम chromosome. इसे क्या बोलते हैं हम, chromosome. तो ये कैसे होता है, इसमें लिखा है जो chromosomes होते हैं वो हमें एम फेज में विजिबल होते हैं। इसका क्या मतलब है, हमने cell cycle and cell division के अंदर पढ़ा है किसी भी सेल साइकिल के चार फेजेस होते हैं। पहला फेज होता है जी वन फेज, दूसरा एस फेज, तीसरा जी टू फेज और चौथा फेज होता है M phase. G one, S, G two और एम फेज। फिर हमने पढ़ा है कि एम फेज के अंदर प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज हमें देखने को मिलते हैं। जो G one S G two phase होता है, जो G one S G two phase होता है, इसे क्या बोलते हैं हम, G one S G two phase को मिलाकर हम बोलते हैं इंटर फेज। और जो एम फेज होता है इसे बोलते हैं माइटोटिक फेज। इसे क्या बोलते हैं हम, mitotic phase. G one S G two के अंदर सेल अपने आप को प्रिपेयर करती है और एम फेज के अंदर वह एक्चुअल में डिवाइड करती है।
तो क्या होता है, जी वन एस जी टू के अंदर जो हमें डीएनए देखने को मिलता है वो किस फॉर्म में देखने को मिलता है, वो होता है chromatin की फॉर्म में। In interphase stage of nucleus DNA found in the form of chromatin. अब ये chromatin क्या होता है इसके बारे में हम लास्ट लेक्चर में बात कर चुके हैं कि डीएनए प्लस डीएनए के साथ में कुछ प्रोटीन्स भी हमें देखने को मिलती है। मैं हिस्टोन और नॉन हिस्टोन प्रोटीन दोनों देखने को मिल सकती है, उसे बोलते हैं हम chromatin. लास्ट लेक्चर में हम chromatin टॉपिक को कवर कर चुके हैं। जो chromosomes होते हैं, chromosome जो विजिबल होते हैं वो एम फेज के अंदर विजिबल होते हैं। chromosome हमें एम फेज के अंदर विजिबल होते हुए दिखाई देते हैं। जी वन एस और जी टू फेज के अंदर हमें chromatin दिखाई देता है। डीएनए की कंडेंस फॉर्म को बोलते हैं chromatin, मोर कंडेंस फॉर्म को बोलते हैं हम chromosome. जो chromatin होता है, chromatins contain DNA and some basic protein and some non histone protein and also RNA. इसका क्या मतलब है, हमारे पास जो डीएनए होता है, एज्यूम ये डीएनए है, ये डीएनए जब कंडेंस हो जाता है, ये क्या हो गया डीएनए, ये डीएनए जब कंडेंस हो जाता है तो क्या होता है, डीएनए की इस कंडेंस फॉर्म को ही हम chromatin बोलते हैं। ये हमारे पास क्या है, डीएनए है, ये क्या है, डीएनए है, ये इसकी क्या है, कंडेंस फॉर्म है, तो इसे क्या बोलते हैं हम, chromatin. और जब ये और ज़्यादा कंडेंस हो जाता है, जब ये और ज़्यादा कंडेंस हो जाता है तो ये क्या बना लेता है, ऐसे chromosome बना लेता है। डीएनए से क्या बनता है, chromatin, chromatin से बनता है, chromatin से क्या बनता है, chromosome. ये क्या है, क्रोमो, ये क्या है, chromosome. तो और क्या होता है, इस chromatin के अंदर हमें कुछ हिस्टोन प्रोटीन्स देखने को मिलती है, कुछ हिस्टोन और नॉन हिस्टोन प्रोटीन हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। हमने लास्ट लेक्चर में इसके बारे में डिटेल से चर्चा कर चुके हैं कि chromatin टॉपिक को हम कवर कर चुके हैं, फिर भी हमने ब्रीफली आपको यहाँ पर भी बता दिया है। जो ह्यूमन सेल होती है, and human cell has approximately, approximately 2 metre long DNA, कि जो ह्यूमन सेल्स होती है उसके अंदर करीब 2 मीटर लंबा हमें लॉन्ग डीएनए देखने को मिलता है। हमारी बॉडी के अंदर बिलियंस ट्रिलियंस ऑफ सेल्स हमें देखने को मिलती है। तो इसका मतलब एक बहुत बड़ा नंबर हमारे शरीर के अंदर सेल्स की लेंथ का, उसकी डीएनए की लेंथ का हमें देखने को मिलता है।
इसके बारे में हम, अ, डिटेल से बात कहाँ करेंगे, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस के अंदर हम इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। कितने बेस पेयर होते हैं, बेस पेयर टर्न्स क्या होते हैं, लेंथ कितनी होती है, सब वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। अब हम ज़रा इस डायग्राम के बारे में भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि सिंगल chromosome और डुप्लीकेटेड chromosomes का क्या मतलब है। हमने अभी आपको बताया था कि सेल साइकिल के चार फेजेस होते हैं, G one phase, S phase, G two phase और एम फेज। जो सिंगल chromosome हमें देखने को मिलता है, जो सिंगल chromosome हमें देखने को मिलता है वो होता है जी वन फेज के अंदर। वो कहाँ होता है? जी वन फेज के अंदर। और एस फेज में क्या होता है, डीएनए का डुप्लीकेशन हमें देखने को मिलता है। तो जो जी टू फेज के अंदर हमें देखने को मिलता है वो कौन सा होता है, डुप्लीकेटेड chromosome हमें देखने को मिलता है। ये क्या होती है, इसे बोलते हैं हम, और इसको बोलते हैं हम क्रोमेटिड। ये क्या होती है, chromosomes की क्रोमेटिड। इसे chromosome के हम क्रोमेटिड्स बोलते हैं। इसका मतलब यहाँ पर कितनी क्रोमेटिड हमें दिखाई दे रही है, एक क्रोमेटिड। जो सिंगल क्रोमेटिड वाला chromosome हमें देखने को मिलता है वो जी वन फेज के अंदर हमें देखने को मिलता है। और जो डुप्लीकेटेड chromosomes है, इसका मतलब हमें इसके अंदर कितने क्रोमेटिड्स देखने को मिलते हैं, इसके अंदर हमें डबल दो क्रोमेटिड्स हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं, single chromatid and second chromatid. तो इसके अंदर कितने क्रोमेटिड है, दो क्रोमेटिड। इसके अंदर कितने क्रोमेटिड है, एक क्रोमेटिड। दो क्रोमेटिड वाला chromosome कहाँ देखने को मिलता है हमें, G two phase and M phase के अंदर देखने को मिलता है। और इसके बीच में हमें क्या देखने को मिलता है, chromosomes के बीच में हमें एक स्ट्रक्चर जो ये देखने को मिल रही है, इसे क्या बोलते हैं हम, centromere बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं हम, centromere बोलते हैं। इसके बारे में भी आगे बात करते हैं। और क्या होता है, जो ये क्रोमेटिड के अंदर हमें कितनी आर्म्स देखने को मिलती है, ये एक क्रोमेटिड जो हमें दिखाई दे रही है, तो इस एक क्रोमेटिड के अंदर हमें दो आर्म्स देखने को मिलती है, two arms, one arm and two arm, three arm and four arm. एक क्रोमेटिड के अंदर हमें वन क्रोमेटिड के अंदर हमें टू आर्म्स देखने को मिलती है। इसे यहाँ से यहाँ तक की स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, आर्म बोलते हैं। मीन्स एक, एक क्रोमेटिड के अंदर हमें दो आर्म्स देखने को मिलती है। अब बात कर रहे हैं हम सेंट्रोसोम, सॉरी सेंट्रोसोम नहीं, ये centromere है। ये क्या है, ये centromere है, इसे आप सही कर लेंगे। ये क्या है, सेंट्रो, ये centromere है, गलती से टाइप हो गया सेंट्रोसोम, बट क्या है एक्चुअल में centromere, जिसके बारे में हम बात कर चुके हैं। ये बीच में जो स्ट्रक्चर देखने को मिलती है इसे हम centromere बोलते हैं। अब क्या होता है, हमने आपको बता दिया कि इसके अंदर कितनी क्रोमेटिड्स होती है, दो क्रोमेटिड्स हमें देखने को मिलती है। बीच में एक जो रेड वाली हमें स्ट्रक्चर देखने को मिल रही है इसे क्या बोलते हैं हम, centromere बोलते हैं। और क्या होती है, इसके, इसके दोनों ओर हमें क्या देखने को मिलती है, एक डिस्क शेप स्ट्रक्चर देखने को मिलती है। इसकी बोथ साइड पर हमें जो ये वाली स्ट्रक्चर देखने को मिलती है डिस्क शेप स्ट्रक्चर, इसे क्या बोलते हैं, kinetochore बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, kinetochore बोलते हैं। तो each chromosomes visible only in dividing cells. Each chromosome, हमें chromosomes तभी विजिबल होते हुए दिखाई देते हैं जब सेल डिवाइड कर रही हो। तो इसका क्या मतलब है, मीन्स हमें chromosomes ऐसे दिखाई नहीं दे सकते। इसका मतलब है कि G one S G two phase जो होता है, G one S G two M phase जो होता है, हम chromosomes को केवल और केवल एम फेज के अंदर ही देख सकते हैं। एम फेज के अंदर ही जो chromosomes होते हैं वो विजिबल होते हैं। और बिल्कुल इनकी जो डिटेल स्टडी है, बेस्ट स्टडी हम कहाँ कर सकते हैं, वो होती है मेटाफेज स्टेज। मेटाफेज स्टेज के अंदर हम बेस्ट स्टडी कर सकते हैं chromosomes की। chromosomes विजिबल होते हैं एम फेज के अंदर क्योंकि वहां पर chromosome डिवाइड कर रहे होते हैं, और जो इनकी बेस्ट स्टडी है वो मेटाफेज स्टेज में करते हैं क्योंकि वहां पर क्या होता है, मेटाफेजिक प्लेट बनती है chromosomes की, और एनाफेज के अंदर वो मेटाफेजिक प्लेट क्या होती है, वो स्प्लिट हो जाती है। और क्या बोलते हैं हम इसको, जो centromere होता है इसे हम प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन कहते हैं, मीन्स प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन बोलते हैं इसको, प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन। और इसे हम प्राइमरी क्या बोलते हैं, centromere बोलते हैं इसको, और इसे हम प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन भी कहते हैं।
क्या होता है, जब कोई chromosomes, जब सेल डिवाइड करती है, डीएनए रेप्लिकेट होता है, तो centromere बीच से स्प्लिट हो जाता है। Centromere क्या हो जाता है, ये बीच से स्प्लिट हो जाता है, इसलिए क्या बोलते हैं इसको हम, प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन बोलते हैं। अब इसकी दोनों साइड्स पर हमें क्या देखने को मिलता है, on the sides of centromere two disc shape structure होती है जिन्हें हम kinetochore कहते हैं। neet में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि क्या होता है, इसके centromere के साइड में हमें क्या देखने को मिलती है, दो डिस्क शेप स्ट्रक्चर देखने को मिलती है जिन्हें हम kinetochore कहते हैं। इनका काम क्या होता है, इन kinetochore का काम होता है इन पर स्पिंडल फाइबर आकर के अटैच होते हैं। क्या होता है, इन पे स्पिंडल फाइबर आकर के इन पर अटैच होते हैं। जो centromere होता है hold two chromatid of a chromosomes, हम आपको इसके बारे में बता चुके हैं कि एक chromosomes के अंदर कितनी स-, जो सॉरी जो एक centromere होता है, जो क्या होता है, centromere होता है, वो क्या करता है, दो क्रोमेटिड्स को होल्ड करके रखता है। एक centromere क्या होता है, दो क्रोमेटिड को आपस में होल्ड करके रखता है। और क्या होता है इसके अंदर, इसमें हमें इस वाले एंड को बोलते हैं इसका टीलोमियर एंड, एक एंड को बोलते हैं हम टीलोमियर एंड बोलते हैं। इस पर हमें क्या देखने को मिलता है, नॉन स्टेनिंग डीएनए यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर क्या होता है, नॉन स्टेनिंग डीएनए हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। इस नॉन स्टेनिंग डीएनए को हम क्या बोलते हैं, ये क्या है, नॉन स्टेनिंग डीएनए है। और इस नॉन स्टेनिंग डीएनए को ही क्या बोलते हैं हम, सैटेलाइट डीएनए बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं हम, सैटेलाइट डीएनए। तो हमने आपको क्या बताया, इसके chromosomes के दूसरे एंड को क्या बोलते हैं हम, टीलोमियर एंड बोलते हैं। यहाँ पर हमें नॉन स्टेनिंग डीएनए देखने को मिलता है जिससे हम सैटेलाइट डीएनए कहते हैं। अब बात करते हैं हम टाइप ऑफ chromosomes के बारे में। यहाँ से क्वेश्चन neet में हर साल पूछा जाता है एक क्वेश्चन, और इसके बारे में आपको ज़्यादा कुछ नहीं, हल्का सा बस समझना होता है टॉपिक को। टाइप ऑफ chromosomes, जो chromosomes के टाइप होते हैं वे चार प्रकार के chromosome हमें बेसिकली देखने को मिलते हैं। Centromere के बेसिस पर हम इनको इनके डिफाइन कर रहे हैं। रिलेशन किसके बेसिस पर है, centromere. इनके बीच में जो ये स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलती है इसके बेसिस पर हम इन्हें चार पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। पहला होता है metacentric, एक होता है sub metacentric, acrocentric and telocentric.
इसे किस तरीके से हम बाइफरगेट करते हैं? जो metacentric होता है इसके अंदर क्या होता है कि जो centromere होता है, जो centromere होता है वो बिल्कुल बीच में हमें देखने को मिलता है। क्या होता है, centromere यहाँ पर मिडिल में देखने को मिलता है। मीन्स ये वाली आर्म और ये वाली आर्म इक्वल होती है, ये आर्म और ये आर्म क्या होती है, इक्वल होती है। बट sub metacentric के अंदर क्या होता है, जो centromere होता है स्लाइटली एबव होता है। क्या होता है, स्लाइटली एबव होता है। मीन्स एक आर्म के अंदर क्या होता है, जो बीच से मिडिल से क्या होता है, स्लाइटली एबव होता है। मीन्स एक आर्म थोड़ी बड़ी होती है और एक आर्म थोड़ी छोटी होती है, उसे बोलते हैं हम sub metacentric. Acrocentric में क्या होता है कि जो centromere होता है क्लोज होता है, close to one end. Means एक एंड के बिल्कुल हम क्लोज पहुंच चुके हैं, वहां पर हमें centromere देखने को मिलता है, उसे बोलते हैं हम acrocentric chromosome. एक होता है telocentric chromosome. ये telocentric chromosome क्या होता है, telocentric के अंदर जो हमें centromere की लोकेशन देखने को मिलती है वो टर्मिनल पोजीशन हमें देखने को मिलती है। मीन्स हम टर्मिनल पर पहुंच चुके हैं, मीन्स हमें यहाँ पर टर्मिनल पोजीशन हमको देखने को मिलती है। हम टेक्स्ट में पढ़ लेते हैं एनसीईआरटी के अंदर क्या लिखा है, हम कंप्लीटली एनसीईआरटी को भी यहाँ पर कवर कर रहे हैं। हमें two chromatids of a chromosome based on the position of centromere chromosomes को हम क्लासीफाई कर सकते हैं फोर टाइप्स में। पहला metacentric, किसके बेसिस पर क्लासीफाई कर रहे हैं, centromere के बेसिस पर। जो metacentric chromosome होते हैं उनके अंदर centromere हमें मिडिल में देखने को मिलता है। chromosomes कहाँ होता है, मिडिल centromere होता है, फॉर्मिंग टू इक्वल आर्म्स। इसके अंदर क्या होता है, दो इक्वल आर्म्स हमको देखने को मिलती है। मीन्स जो आर्म्स होती है वो क्या होती है, सेम होती है। जबकि जो sub metacentric chromosome होता है उसके अंदर जो centromere होता है slightly away from the middle होता है। इससे क्या रिजल्ट होता है, एक आर्म छोटी हो जाती है, एक आर्म बड़ी हो जाती है। ये आर्म कैसी है, ये आर्म बड़ी हो गई, ये वाली आर्म छोटी हो गई। ये क्या है, शॉर्ट आर्म है, और ये कैसी है, लॉन्ग आर्म है। इसके अंदर कैसी है, इसके अंदर दोनों इक्वल आर्म्स हमें देखने को मिलती है। इसके अंदर कैसी है, इक्वल आर्म्स हमें देखने को मिलती है। In case of acrocentric chromosome centromere is situated close to its end forming the extremely short. Means क्या होता है, ये बिल्कुल कहाँ पहुंच जाती है, क्लोज हो जाती है एक एंड के, और एक आर्म बहुत बड़ी हो जाती है, एक आर्म छोटी सी रह जाती है, उसे क्या बोलते हैं हम, acrocentric chromosome बोलते हैं।
क्या बोलते हैं? Acrocentric chromosome बोलते हैं। वेरेज जो telocentric होता है, telocentric के अंदर जो centromere होता है, telocentric के अंदर जो centromere होता है वो टर्मिनल पोजीशन ऑक्यूपाई कर लेता है। तो यहाँ पर हमारा chromosome वाला टॉपिक है वो खत्म होता है। अब हमारा जो celltheunitoflife, celltheunitoflife वाला चैप्टर है ये खत्म हो चुका है, फिनिश हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, हमने ह्यूमन फिजियो के अंदर डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन वाला चैप्टर शुरू कर दिया है। उसके अंदर ह्यूमन फिजियो हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे, पहले डाइजेशन, फिर breathing exchange, body fluid and circulations, और क्या होता है एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट एंड एलिमिनेशन। हम कंप्लीट फिजियो को यहाँ पर डिस्कस करेंगे और प्लांट फिजियो के अंदर भी हम किसी एक चैप्टर को पिक करेंगे और उसे हम स्टार्ट करेंगे। तो thank you बच्चों, मिलते हैं अगले लेक्चर में। All the very best.